राजस्थान के बीच में होने वाला है ipl का उन्नीसवां मुकाबला। दोस्तों कंफर्म विनिंग टीम मैं आपके लिए लेके आया हूँ। Pitch report, team report, match report, winning report, कौन सा टीम मैच जीतेगी, confirm playing eleven, give away एक लाख रुपए का, दस हज़ार रुपये का और पचास हज़ार रुपये का गिव अवे। और एक ऐसा एप्लीकेशन भी बताऊंगा जिसमें आप बस प्रेडिक्शन कर सकते हो कि कौन सा टीम मैच जीतेगी। दोस्तों एक एक इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। इस वीडियो को अच्छे से देखो और पूरा देखो, जिससे क्या होगा कि आपको एक विनिंग टीम बनाने में हेल्प मिलेगी। बट जिन लोगों के पास टाइम नहीं है और ये पूरा पाँच छः मिनट का वीडियो नहीं देख सकते, उनके लिए मैं यहाँ पे टीम का प्रीव्यू कर देता हूँ। आप इस टीम के साथ खेलो, जरूर जीतोगे। सो Myfab11 में आपको मैं टीम दिखाता हूँ, आप चाहो तो इस एप्लीकेशन में ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। दोस्तों देखो, लास्ट मुकाबले में विराट कोहली फ्लॉप थे, आज के मुकाबले में कन्फर्म पचास प्लस रन इनका होगा। जॉस बटलर और यशस्वी जायसवाल फिलहाल फॉर्म में नहीं है, लेकिन आरसीबी के खिलाफ हर एक टीम फॉर्म में आ जाती है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आज के मुकाबले में जॉस बटलर और यशस्वी जायसवाल दोनों फॉर्म में आ जाएंगे। सो मैंने दोनों को अपने टीम में रखा है। Then captain हमने विराट कोहली को रखा है, वाइस कैप्टन ग्लैन मैक्सवेल को रखा है। आप चाहो तो रियान पराग को वाइस कैप्टन रख सकते हो और संजू सैमसन या फिर यशस्वी जायसवाल, जॉस बटलर, इस तीनों में से किसी एक को रख सकते हो। बाकी मेरी ये है, बाकी देखते हैं कुछ चेंज होगा तो आगे हम लोग आगे करते हैं। और Myfab11 में ज्वाइन होना चाहते हो तो हो जाओ, क्योंकि आपको इसमें मिलता है दस हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे। अगर आपके पास पैसा नहीं है तो फ्री में आप इसमें खेल के पैसे कमा सकते हो दोस्तों, ठीक है। बस आना है यहाँ पे और इसको थोड़ा सा नीचे करना, स्क्रॉल करना और इस वाले पार्टिसिपेट कर लेना, इस वाले लीग में, और फ्री में पार्टिसिपेट कर लेना, ठीक है। तो चलो बात करते हैं यहाँ पे हम लोग आज के मैच की। उन्नीसवां ये मुकाबला है दोस्तों, और आज के मुकाबले के बारे में तो सबको पता ही होगा। एंड आशा करते हैं कि आरसीबी आज का मुकाबला जीत के अपना विनिंग कॉम्बिनेशन को जारी रखेगी। लास्ट मुकाबला हारी थी, उससे पहले वाला मुकाबला भी हारी है, मतलब कि इस ईयर आरसीबी का उतना कुछ अच्छा साल नहीं रहा है। लेकिन यहीं पे राजस्थान देखा जाए तो वो कंटिन्यू अपना मुकाबला जीत रही है, और राजस्थान के मुकाबला जीतने में सबसे बड़ा योगदान है रियान पराग का, जो कि इस ईयर दो पचास लगाए। और दोस्तों ये पचास ऐसा पचास नहीं है कि कहीं लगा दिए, ये विनिंग फिफ्टी है, मतलब कि चेस करते हुए, चूँकि बहुत नीचे आते हैं, चेस करते हुए अपने टीम को जिताई और कंटिन्यू दो मैच में पचास और एक मैच में बीस पच्चीस रन लगा के मैच को जिताया, ठीक है। सो यहाँ पे हम लोग प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं तो राजस्थान में आपको यशस्वी जायसवाल जो कि आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है, लेकिन अच्छे प्लेयर है और कभी भी फॉर्म में आ सकते हैं, और आज के मैच में मुझे लग रहा है कि यशस्वी जायसवाल आ सकते हैं। Then Jos Buttler हो जाते हैं, संजू सैमसन और रियान पराग। संजू सैमसन कैप्टन की भारी निकाल है और विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, सो आप इनको अपनी टीम में जरूर रखना। Then ध्रुव जुरेल हो जाते हैं, सिमरन हेटमायर का वो जलवा इस ईयर दिखा नहीं, लेकिन रविचंद्रन अश्विन अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं, बॉलिंग में भी विकेट ले रहे हैं, एक दो विकेट, और बैटिंग भी इनकी आ जाती है। इनको टीम मैनेजमेंट पता नहीं कभी ऊपर भेजते हैं कभी नीचे भेजते हैं, ऐसा कुछ कह नहीं सकते। ट्रेंट बोल्ट, आवेश खान, बर्गर और यूजी चहल हो जाते हैं। सो ये हमारी प्लेइंग इलेवन हो जाती है। इंपैक्ट प्लेयर की बात हम लोग टेलीग्राम पे अपने कर लेंगे। सो फिलहाल आप प्लेइंग इलेवन से काम चला लो। उसके बाद बेंगलुरु की बात किया जाए तो बेंगलुरु में यही प्लेइंग इलेवन होगा, कुछ चेंज होने की जरूरत है नहीं क्योंकि rcb rcb है। विराट कोहली फाफ ओपनिंग करेंगे, फाफ आउट ऑफ फॉर्म है, विराट कोहली अच्छे फॉर्म में है। आ, उसके बाद कैमरन ग्रीन हो जाते हैं, ग्लैन मैक्सवेल हो जाते हैं, रजत पाटीदार। रजत पाटीदार का हमने लास्ट मैच में कुछ झलकियाँ देखी थी, मतलब कि बंदा फॉर्म में आ रहा है धीरे धीरे। ग्रीन को तो यार मयंक यादव ने आउट कर दिया था और हो भी नहीं पाया इनसे कुछ। देन दिनेश कार्तिक हो जाते हैं, अनुज रावत बहुत नीचे आते हैं, बट आरसीबी की बैटिंग लाइन तो आपको पता ही है ना, सबको बैटिंग मिलती है, तो अगर आप चाहते हो अनुज रावत को भी मिले तो इनको आप अपने पिक में रख सकते हो। देन मयंक डागर हो जाते हैं, अच्छे बॉलर है। देन रीस टोपली, मोहम्मद सिराज और यश ठाकुर। अब दोस्तों देखो यश दयाल, यश दयाल का मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है भाई, समझ नहीं आ रहा है यार, इनके वजह से लास्ट मैच हारी थी। ये पहले ओवर में आके मार खाते हैं, अगर इनको लास्ट में दो तब मार खाते हैं, मिडिल में दो तब मार खाते हैं, मतलब कि इनको मार खाना लिखा ही हुआ है, समझे। तो ये कंफर्म हमें कहीं भी जाते हैं इनको मार लग रही है, विकेट बहुत कम इनको मिलता है। हो सकता है आज के मैच में मिल जाए, लेकिन फिलहाल हमने जो देखा है अभी तक जो भी मैच हारा है इन्हीं की वजह से हारा है। सुनील नरेन ने इसको बहुत मार मारा था। देन इंजरी की बात किया जाए तो संदीप शर्मा इंजरी से वापस आ रहे हैं और आज का मुकाबला खेल सकते हैं। अगर खेलेंगे तो विराट कोहली के लिए ये एक डेंजरस साबित होंगे, क्योंकि संदीप शर्मा विराट कोहली को बहुत बार विकेट ले चुके हैं। यहाँ पे पिच की बात करते हैं दोस्तों, पिच राजस्थान का पिच होने वाला है और ये पिच सही है, न्यूट्रल पिच है। एक सौ बासठ इस पिच पे रन लग जाते हैं एंड जो भी टीम टॉस जीतेगी वो टीम बॉलिंग चूज करेगी तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि सेकेंड इनिंग वाले के जीतने का चांस इस पिच पे ज़्यादा है, क्योंकि चेस इस पिच पे ज़्यादा अच्छे से होता है। और ये जो पिच है, अगर मान लेते हैं कि मैच में दस विकेट गिरते हैं तो दस में से आठ विकेट पेसर को मिलेंगे और दो विकेट स्पिनर को मिलेंगे। सो अब आप ये समझो कि आपको अपने टीम में किसको रखना है, आपको अपने टीम में पेसर को रखना है। तो अगर आप तीन बॉलर रखते हो तो तीनों पेसर को रखोगे तो होगा क्या कि आपको चांस बनेंगे, ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे, क्योंकि इस पिच पे स्पिनर बहुत ही कम विकेट लेते हैं। मान लेते हैं अगर कोई राशिद खान जैसा कोई बॉलर बॉलर होता तो वो किसी भी पिच पे विकेट ले सकता है, बट यहाँ पे हमारे पास राशिद खान की तरह मुझे कोई प्लेइंग इलेवन में कोई बॉलर दिखा भी नहीं है। एक ही बॉलर है जिस पे हम थोड़ा सा भरोसा कर सकते हैं, जो कि है रविंद्र चंद्र अश्विन। बट रविंद्र अश्विन को आप तो हम ऐसे भी ले ही रहे हैं, क्योंकि वो बॉलिंग और बैटिंग दोनों करते हैं, तो आप उनको एज अ बैट्समैन भी पिक कर सकते हो। अब स्पिनर को आप, आप आज के मैच में एक प्लेयर को भी मत रखना, क्योंकि अगर आप मान लो किसी को रखोगे क्या पता कोई और स्पिनर विकेट ले जाए। एंड बैटिंग पिच है, ठीक है, तो बैट्समैन को आप अपने में रखो। एक सौ बासठ का एवरेज है, बट अगर अगर एक सौ अस्सी तक बन जाती है तो चेस करने में भी थोड़ा सा मुश्किल हो सकती है। सो आपको किस किस को रखना है, बैट्समैन को रखना है, पेसर को रखना है, और ऐसा ऑलराउंडर रखो जो पेस कराता हो, जैसे कि कैमरन ग्रीन, ठीक है। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे विराट कोहली, विराट कोहली लास्ट मैच में फ्लॉप थे, लेकिन राजस्थान के सामने विराट कोहली का बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। जैसे कि कोहली ने छः सौ अठारह रन स्कोर किया है छब्बीस इनिंग में, ठीक है, राजस्थान के सामने की बात कर रहा हूँ, और इनका एवरेज है पच्चीस ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवेंटी फाइव और स्ट्राइक रेट है एक सौ चौदह का। दोस्तों स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम है, लेकिन फैंटेसी में हमें स्ट्राइक रेट से कोई मैनेज नहीं पड़ता है, वो इसलिए चूँकि ये जितना स्कोर करेंगे हमें उतना पॉइंट मिलेगा। हम चाहते हैं कि ये पचास प्लस रन से ज़्यादा स्कोर करे और हमें फैंटेसी में हमें इनका पॉइंट मिले। और यहाँ पे देखोगे तो कोहली का अगर बैटिंग एवरेज की बात की जाए तो बोल्ट के सामने बत्तीस का है, जो कि बहुत अच्छा है। आज के मुकाबले में बोल्ट भी थोड़ा सा डेंजरस हो सकते हैं विराट कोहली के लिए, लेकिन बोल्ट को खेलेंगे इस बार मुझे लग रहा है, क्योंकि लास्ट मैच में आउट हुए थे तो आज संभल संभल के खेलेंगे। देन यहाँ पे अगर आप बात की जाए हेड टू हेड की, कौन सा टीम आज का मुकाबला ज़्यादा जीतने का डिफेंड करती है। दोस्तों मैं आपको एक ऐसा एप्लीकेशन बताऊंगा जिसमें आप विनिंग पे खेल सकते हो। वैसे तो पहला आप माई फेवरेट में विनिंग पे खेल पाओगे, आप यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है एंड आपको मैच पे क्लिक करना और यहाँ पे आपको सबसे ऊपर में एक ओपिनियन का एक सेक्शन मिलेगा, आप वहाँ पे जाना और आप विनिंग पे खेल सकते हो, ठीक है। देन यहाँ पे हम लोग देखते हैं, सो राजस्थान और बेंगलोर के बीच में करीबन सत्ताईस मुकाबले हुए, ठीक है। इससे हम समझेंगे कि कौन सा टीम मैच जीत सकती है। और इन दोनों के बीच में करीबन सत्ताईस मुकाबले हुए हैं, जिसमें से पंद्रह मुकाबला किसने जीता है, बेंगलोर ने जीता है और बारह मुकाबला जीता है राजस्थान ने। सो उतना भी कम नहीं है, तीन मुकाबला ही कम है, लेकिन आ, टक्कर का मुकाबला होता है। टक्कर का मुकाबला क्यों होता है कि जिस पिच पे मैच होने जा रहा है आज का, ठीक है, Bengaluru won both match against Rajasthan last season. Last season में दो मुकाबले हुए थे इन दोनों के बीच में और दोनों मुकाबला बेंगलोर नहीं जीता था। अब यहाँ पे देखोगे तो both team have won fourth match each other in Jaipur, यानी कि जयपुर में जितने भी मुकाबले हुए हैं अभी तक दोनों ही टीम ने चार चार मुकाबले जीते, यानी कि जयपुर में टक्कर का मुकाबला होता है। टक्कर का मुकाबला क्यों होता है? क्योंकि राजस्थान की होम ग्राउंड है, राजस्थान यहाँ पे अपना बेस्ट देती है और जीतने की भरपूर कोशिश करती है। सो आज का मुकाबला टक्कर का तो होगा, तो टॉस तक का वेट करो। और ज़्यादातर फेवरेट तो आरसीबी ही होगी, सबको पता है आरसीबी फेवरेट होगी, लेकिन अंधभक्त नहीं बनना है। और विनिंग के हिसाब से देखो टॉस कौन सा टीम जीतती है और उसके हिसाब से ही आज का मैच आप प्ले करो और खेलो। सो हेड टू हेड की टीम देख लेते हैं दोस्तों। एंड उससे पहले मैं आपको एक पचास हज़ार का गिव अवे बताता हूँ। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप यहाँ पे ज्वाइन कर लेना। दोस्तों यहाँ पे देखोगे तो जो भी विनिंग फाइनल टीम होती है वो मैं आपको यहीं पे अपडेट करता हूँ। जैसे कि ये लास्ट मैच की फाइनल टीम थी जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया, हैनी क्लासन को हम लोगों ने कैप्टन लिया था और वॉइस कैप्टन मैंने पैट कमिंस को कहा था आपको रखने को, और ये मेरी टीम थी, फाइनल टीम के नाम से मैंने आपको अपलोड कर दिया था। और आज के मुकाबले में आपको अगर आप विनिंग पे खेलना चाहते हो तो माई मास्टर में ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बस येस नो करके आप खेल सकते हो कि कौन सा टीम मैच जीतेगी, टॉस जीतेगी, इसका लिंक भी आपको यहाँ पे पिन तो है ही। देन आगे की बात करते हैं कि पचास हज़ार का गिव अवे। दोस्तों आज के मुकाबले में पचास हज़ार का आपको गिव अवे मिल रहा है। गिव अवे करा रही है माई मास्टर इलेवन, पचास हज़ार रुपये का गिव अवे है, माई मास्टर इलेवन आपको दे रही है। सो आप इसमें ज्वाइन करो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। फ्री लीग होगी, इसमें पार्टिसिपेट कर लेना और पचास हज़ार रुपये जीतने का मौका पा लेना। टीम की बात करते हैं दोस्तों, देखो टीम तो वैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, बट अब अगर अभी तक आप रुके हुए हो तो आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा जरूर, क्योंकि मैं आपको कुछ चेंज करके दिखाऊंगा जिससे आप एक अपने हिसाब से विनिंग टीम बना सको। देखो दोस्तों, जॉस बटलर फिलहाल तो फ्लॉप रहे हैं, लेकिन आज लग रहा है कि जॉस बटलर चलेंगे। तो अगर जॉस बटलर चलते हैं तो होगा क्या कि ऊपर का लाइनअप इनका सही रहेगा, नीचे का बिगड़ जाएगा, मतलब कि नीचे का प्लेयर को आपको पिक नहीं करना राजस्थान से। यहाँ पे मैं संजू सैमसन, जॉस बटलर और अनुज रावत के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन में विराट कोहली, यशस्वी जायसवाल और फाफ हो जाते हैं। यहाँ पे देखोगे दोस्तों, अगर आपको लगता है कि अनुज रावत बहुत नीचे बैटिंग करने आते हैं तो आप रजत पाटीदार के साथ जा सकते हो, क्योंकि लास्ट मैच में हमने इनकी झलकियाँ देखी थी, लग रहा है फॉर्म में आ रहा है। ग्रैंड मैच में रियान पराग, कैमरन ग्रीन, रविचंद्रन अश्विन। यहाँ पे देखोगे दोस्तों तो रियान पराग हो जाते हैं, उसके बाद कैमरन ग्रीन, इनको मैंने एज अ बॉलर लिया है क्योंकि बैटिंग इनका कुछ अच्छा रहा नहीं है, और एक पेसर को मैंने लिया है ट्रेंट बोल्ट को। यहाँ पे आप यूजी चहल को ले सकते हो एंड रविचंद्रन अश्विन को मैंने एज अ बैट्समैन के तौर पर लिया है, बट अगर आप चाहो तो एक एज अ कह सकते हो कि एन बर्गर को ले सकते हो जो कि एक पेसर है। सो ये कुछ कॉम्बिनेशन हो जाती है दोस्तों।
Rcb के टीम में एक बहुत ही खतरनाक प्लेयर है Will Jacks. अगर ये जिस दिन खेलेंगे ना उस दिन मैच पलट देंगे, क्योंकि अच्छा प्लेयर है। ग्रैंड लीग में आप इनको ट्राई करना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं तो कैप्टन मैं विराट कोहली के साथ ही जाऊंगा आज के मुकाबले में, वाइस कैप्टन ग्रैंड मैक्स। बस तो ये मेरी टीम होती है, ज्वाइन करो और माई फेवरेट में ज्वाइन करो, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय, खैर, लव you all.